नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News सरकार लड़कियों की शादी की उम्र को 18 साल से बढ़ा कर 21 साल करने पर विचार कर रही है इसके लिए सरकार ने एक टाक्स फोर्स का गठन किया है देखिए सौ से ज़्यादा नागरिक समाज संगठन ने सरकार से अपील की है कि वो महिलाओं की शादी करने की नियुनतम उम्र को ना बढ़ाए संगठनों ने दावा किया है कि ऐसा करना माताओं और शिशुव के स्वास्त के सुधार के लिए बहुत कम रहेगा बता दे कि बाल विवा अधिनियम के मताबिक भारत में किसी महिला की शादी करने की नियुनतम उम्र 18 साल होनी चाहिए लेकिन सरकार लड़कियों की शादी की उम्र को 18 साल से बढ़ा कर 21 साल करने पर विचार कर रही है इसके लिए सरकार ने एक टास्क फोर्स का गठन किया है ये टाक्स फोर्स कम आयू में मा बनने और विवा से संबंदित मामरों पर फिर से ज्याज करेगी वितमंतरी निर्मला सिदारमन ने इस साल बजट के दौरान इस टास्क फोर्स के गठन का एलान किया था मौजुदा समय में लड़की की शादी की आयू 18 साल और लड़की की शादी की उम्र 21 साल है बेरो रिपोर्ट, HBN News एक टाका राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी उचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूंगी महुआ विधान सभा शेत्र के दोन प्रखंड के अंतरगत विभिन पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल केम्प लगा कर लोगों की सेवा मित्त पर कोरोना जैसे महामारी को आई हुए पाच महिने हो गए जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल पंध है लेकिन इन्होंने इस सेंकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा मिल लेगे हुए है अपने अस्पताल के मात्यम से पिछले पाच महिनों से कोरोना वाइरस जैसे खतरनाग बिमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन मास का वित्रन और लोगों के बीच घुम घुम कर इस बिमारी के खिलाब सजग रहने की सला दी महुआ विधान सभा शेत्र में मेडिकल कैप के दोरान फ्री दवा का वित्रन क्यों करी विचार ठिक तो है नितिश कुमार डॉक्टर आस्मा परवीन प्रदेश महासचीव जदियू बिहार श्यभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधान सभा 116 संस्थान मिश्या क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड जोहरी बाजार हाजिपूर वैशाली